सो गाइस इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं information gathering की, जिसमें हम जानेंगे कि एक वेबसाइट के लिए जब हम उस पर टेस्टिंग करते हैं तो बिफोर टेस्टिंग हम उसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन उसकी गैदर करते हैं। ओके तो चलो शुरू करते हैं। सो information gathering में हमें मोस्टली सबसे पहले इन पाँच पॉइंट्स का हमेशा ध्यान रखना होता है। ओके जब भी हम किसी वेबसाइट्स को या किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए हम जब टेस्टिंग करते हैं तो उनके लिए हमारा सबसे मेन चीज़ रहता है कि ये पर्टिकुलर पाँच पॉइंट्स सबसे पहले हमें फाइंड आउट करने होते हैं, जो सबसे बेसिक पॉइंट्स है। ओके तो सपोज़ ना पहला पॉइंट जैसे है ऑर्गेनाइजेशन एंड टारगेट डिटेल। तो क्या होता है कि सपोज़ आपके पास एक वेबसाइट है, ऑर्गेनाइजेशन तो मोस्टली जब हम रेड टीम्स करते हैं उस पर काम आता है, तो थोड़ा एडवांस लेवल की चीज़ें हैं वो हम बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल आते हैं नॉर्मल एक टारगेट, मतलब एक नॉर्मल स्कोप पकड़ लेते हैं एक वेबसाइट। तो अगर जब एक वेबसाइट लेते हैं तो उसमें हम मोस्टली क्या क्या चीज़ें करते हैं। सबसे पहला हमारा काम रहता है कि जब अगर हमें एक वेबसाइट मिलती है, ओके, तो उसमें हम करते हैं हु इज़. ओके, तो हु इज़ में हम मोस्टली करते क्या हैं कि आ, हम लोग इसमें रजिस्ट्रार नेम, ओके, जिसने रजिस्टर किया है उसका डिटेल, और जैसे सपोज़ आपने डोमेन लिया तो गो डैडी डॉट कॉम ऐसे रजिस्ट्रार का नेम आता है, तो रजिस्ट्रार नेम हम ढूंढते हैं। ओके, रजिस्ट्रेशन डेट देखते हैं कब रजिस्टर हुई थी डोमेन, कब इसका एक्सपायरिंग डेट है। ओके, हम उसमें रजिस्ट्रांट का कॉन्टैक्ट डिटेल्स देखने का कोशिश करते हैं, नेम सर्वर्स फाइंड करते हैं। तो एक बेसिक सा हु इज़ करते हैं हम पर्टिकुलर वेबसाइट का। तो हु इज़ कैसे करते हैं कि आप जस्ट बेसिकली नॉर्मल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। इधर पे हु इज़ डॉट कॉम, ये रहा है हु इज़ डॉट कॉम का वेबसाइट। तो इधर पे आप नॉर्मली कोई भी डोमेन डालेंगे, जैसे मैं अपना ही डाल देता हूँ। तो अगर जब मैं अपना डालता हूँ तो इधर पे देखिए मेरे वेबसाइट का डिटेल दिखा रहा है, राइट, कि मैंने गो डैडी से लिया था वेबसाइट। ओके, रजिस्टर कब है, एक्सपायर कब होने वाला है, नेम सर्वर्स क्या हैं, तो ये सब डिटेल यहाँ पे रजिस्ट्रांट का कॉन्टैक्ट डिटेल भी रहता है जो अगर डाल सकते हैं, तो मेरा इधर पे है नहीं। और हाइड भी रहता है कभी-कभी डेटा, तो ये सब इस पे हम देखते हैं। हु इज़ आप ऐसे भी कर सकते हैं, और अदरवाइज़ जैसे जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था बैश का इंस्टॉलेशन, ठीक है, उबंटू वाला, तो उसमें से भी कर सकते हैं। Just wait a minute, open हो रहा है।
हाँ थोड़ा टाइम ले रहा है, जस्ट वेट ए मिनट। हाँ, तो हु इज़ इंस्टॉल है पहले हम देख लेते हैं। नहीं, हु इज़ इंस्टॉल नहीं है तो इंस्टॉल कर लेंगे। स्लैश इंस्टॉल हु इज़, तो आपका ये हु इज़ इंस्टॉल हो जाएगा लोकली। तो बार बार आपको वेबसाइट ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली अगर आपके पास टर्मिनल जब भी आपने ओपन किया हु इज़ करना है, डायरेक्टली इधर से हु इज़ कर दीजिए। ओके, तो हमारा हु इज़ इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी यहाँ पे हु इज़ करते हैं। हु इज़ जस्ट सिंपली यहाँ पे वेबसाइट का नेम डाल दोगे एंड एंटर करोगे तो आपको उस वेबसाइट का सेम जो डिटेल हमने वेबसाइट पे देखा है इधर पे, ओके, तो सेम इधर पे आपको दिखेगा, वही डिटेल आपको यहाँ पे दिखेगा। ओके, तो आप सी एम डी से भी, सॉरी ये नॉर्मल बैश टर्मिनल से भी आप ये कर सकते हैं। ओके, ये तो डिटेल था अपना हु इज़ के बारे में। नाउ अभी हम बात करते हैं सेकंड स्टेप जो हम करते हैं टारगेट के बारे में फाइंडिंग, वो है, एक मिनट, वो है क्रंच बेस। ओके, तो क्रंच बेस पे हम क्या करते हैं, मोस्टली हम लोग देखते हैं और जो टारगेट है उसके कोई सब सब एक्विजिशंस है क्या। ओके, सब एक्विजिशन समझ लो कि जैसे फॉर एग्जांपल जब आप बाउंटीज़ करते हैं, बग बाउंटीज़ करते हैं, तो उसमें बड़े स्कोप्स जब हम लेते हैं, जैसे गूगल है, फेसबुक है, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशंस का जब हम बग बाउंटीज़ करते हैं तो उनके एक्विजिशंस भी होते हैं। ओके, तो उन एक्विजिशंस पे भी वो लोग कभी-कभी बाउंटीज़ और स्वैग्स देते हैं। तो उस चीज़ की जानकारी के लिए हम लोग क्रंच बेस पे डिटेल लेते हैं। तो ये इसकी वेबसाइट है क्रंच बेस। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या डिटेल मिलता है, जैसे अभी मैंने यहाँ पे डाल दिया, सपोज़ मेरी तो कोई ऑर्गेनाइजेशन है नहीं, तो मैं यहाँ पे गूगल डाल देता हूँ फ़िलहाल के लिए।
ठीक है, तो गूगल का ऑलरेडी बग बाउंटी प्लेटफॉर्म है, सबको पता रहेगा। ओके, तो अभी इसे गूगल के कितने करेंटली एक्विजिशन है वो हमें जानना है। इधर पे आपको कंपनी का ऑलमोस्ट सारी डिटेल मिलती है कि कंपनी किधर लोकेटेड है, कितने एम्प्लॉयज़ हैं इसमें, ठीक है। ओके, एंड इसमें काफ़ी डिटेल्स मिलता है। जैसे फाइनेंशियल में जाओगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, ओके, कितना फंडिंग्स है, क्या है, okay, stock price rate, investor कितने हैं पर्टिकुलर कंपनी में, देन किस किस ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। और फिर यहाँ पे लास्ट में आते हैं हम एक्विजिशन में। हमारा तो मेन काम इधर पे है, एज जो हम ethical hacking, हाँ ये जो हम हैकर्स लोग रहते हैं उनके लिए तो हमारा एक्विजिशन मेन है, बिकॉज कभी-कभी जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है एक्विजिशन पे जब अपना बाउंड्रीज देती है तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा करंट एक्विजिशन उन्होंने लिया है। तो अभी अगर आप देख सकते हो तो इधर पे गूगल ने करंट ये चीज़ें सब ये सब इसके गूगल के एक्विजिशंस में है, ठीक है। तो इन पे भी आप बाउंटीज़ कर सकते हैं, बट इसका कुछ टर्म्स एंड कंडीशन रहता है, वो पहले आप उन पर्टिकुलर वेबसाइट पे, जैसे गूगल का जो बाउंटी प्लेटफॉर्म है उधर पे आप जाके देख सकते हैं, तो उसके टर्म्स एंड कंडीशन रहेगा। गूगल का बग बाउंटी प्लेटफॉर्म पे उन्होंने ऑलरेडी लिखा हुआ है। हाँ, एक मिनट में ओपन कर लेता हूँ। तो ये रूल्स एंड सिक्योरिटी रहता है हमेशा, जब भी हम किसी भी चीज़ पे बाउंड्री करते हैं तो पहले अच्छे से उसके सारे रूल्स एंड रेगुलेशन पढ़ लेना होता है, because without rule and regulation के अगर आप करते हैं तो वो एज ए वॉयलेशन हो जाता है, क्योंकि उन्होंने लिखा होता है कि किस किस स्कोप पे टेस्टिंग करना है, किधर किधर टेस्टिंग करना है, तो ये सब एक बार पढ़ लेना। ओके, तो ये क्रंच बेस था जिस पे हम ये सारी डिटेल्स निकालते हैं क्रंच बेस से। चलो ये तो हो गया क्रंच बेस की बात। अब इसके बाद बारी आती है हमारे थर्ड नंबर पे, वो है, एक मिनट, वो है हमारा उस पर्टिकुलर वेबसाइट के कि सब डोमेन्स है कि नहीं है, कितने हैं। तो हम यहाँ पे ढूंढते हैं सब डोमेन्स, ठीक है। सब डोमेन्स कब काम आता है, सेम बाउंटीज करना हो जब, ओके, या फिर जब आपको सच में एक मल्टीपल टारगेट्स दिए हो अटैक करने के लिए पर्टिकुलर चीज़ के लिए, तो तब हम सब डोमेन्स का डिस्कवरी करते हैं। सिंगल टारगेट के लिए कोई सब डोमेन्स की ज़रूरत नहीं है। जब आपको एकदम, जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं काम करने के लिए, तो वहाँ पे जब आपको एक सिंगल स्कोप दिया जाता है कि सिंगल स्कोप पे ही, सिंगल पर्टिकुलर वेबसाइट पे ही टेस्टिंग करना है, इसके अलावा किसी और पे नहीं, तो तब आपको ये सब डोमेन्स की कोई ज़रूरत नहीं है, ना क्रंच बेस इन चीज़ों की ज़रूरत है। आपको सिर्फ हुइज करके आप थोड़ा नेम सर्वर्स चेक कर सकते हो, ये सब कुछ कर सकते, ये सब ये चीज़ें चेक कर सकते हो। बाकी सब डोमेन्स कब काम आते हैं, जब हम बाउंड्रीज और सब बड़ी चीज़ें हमें टारगेट करने के लिए मिलती है, बड़ी चीज़ों को बड़ी स्कोप्स में हमें टेस्टिंग करने के लिए मिलती है, तब करते हैं। तो सब डोमेन्स में मोस्टली बहुत सारी वेबसाइट, बहुत सारी टेक्निक है, वो हम नेक्स्ट वाले जो information gathering का पार्ट टू रहेगा उसमें डिस्कस करेंगे कि सब डोमेन्स कैसे निकाले जाते हैं, क्या निकाले जाते हैं, बिकॉज उस पर एक स्पेसिफिक अलग से टॉपिक बनाना पड़ेगा प्रॉपर डिटेल में।
तो हम सब डोमेन निकालते हैं। ओके, ये था थर्ड ऑप्शन। देन उसके बाद हम सेम चीज़ है, जैसे हम क्रंच बेस पे जो कर रहे थे, हम सेम चीज़ है कि कितने एम्प्लॉयज़ हैं ऑर्गेनाइजेशन के, कौन कौन एम्प्लॉय हैं, वो हम लिंक्डइन के थ्रू भी देख सकते हैं। आपको पता ही होगा लिंक्डइन प्लेटफॉर्म है, जिधर पे वहाँ पे अपने ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का डिटेल रहती है, जैसे कि कितने एम्प्लॉयज़ है, कौन कौन सा एम्प्लॉयज़ कौन से पोजीशन में है। ओके, तो ये लिंक्डइन के थ्रू भी देखा जाता है। ओके, ये भी बेसिकली तभी काम आता है जब आप रेड टीम्स करते हैं। ओके, बड़े ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करते हैं सब ऐसे, तो तभी ये काम आता है। अदरवाइज़ ये भी नॉर्मली आप सिंगल टारगेट्स में इसका भी कोई काम नहीं होता है। ओके, तो ये तो बेसिक सी चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रहा था चेक करनी होती है। उसके बाद एज ए सिंगल टारगेट अभी हम समझ रहे हैं, नॉट अ मल्टीपल टारगेट। जब सिंगल टारगेट पे हम जब हुइज कर लेते हैं तो उसके बाद हमारा सेकंड ऑप्शन आता है फ्रंट एंड और बैक एंड टेक्नोलॉजी ढूंढने का। ओके, तो front end and back end technology में हम क्या देखते हैं, जैसे फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी की एच टी एम एल है, सी एस एस है, जावास्क्रिप्ट क्या यूज़ कर रहा है, ओके, कौन सा फ्रेमवर्क यूज़ कर रहा है, ओके, और उसमें बैक एंड में क्या यूज़ कर रहा है, बैक एंड में जैसे कौन से कौन से लैंग्वेज पे है, पी एच पी में है या फिर पाइथन में है, किसमें है, ये हम चेक करते हैं। देन उसके बाद फिर हम ये चेक करते हैं कि इसमें डेटाबेस कौन सा यूज़ कर रहा है बैकएंड में, माइस्क्यूएल है या फिर पोस्ट एसक्यूएल है, पोस्टग्रेस, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम चेक करते हैं। तो ये चीज़ों को चेक करने के लिए हम लोग ज़्यादातर एक टूल यूज़ करते हैं जो बहुत कॉमन सा यूज़ होता है, उसका नाम है वेपलाइज़र। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरा ऑलरेडी आई थिंक मैंने एक्सटेंशन लोड किया हुआ है, ये है वेपलाइज़र। तो अभी जैसे ये देखिए यहाँ पे क्रंच बेस ऑलरेडी ओपन था, तो उसने इस पर्टिकुलर वेबसाइट में बता दिया कि क्या क्या है। चलिए मैं अपने वेबसाइट में डायरेक्ट दिखाता हूँ इसमें। तो जैसे ये देखिए, ये मेरी वेबसाइट है, वर्डप्रेस पे बनी हुई है, तो इसमें वर्डप्रेस का वर्जन दिखा रहा है। अब ये वर्जन किधर से दिखा रहा है भैया, आपको मैं मैनुअली नेक्स्ट एपिसोड में बताऊंगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जब ये ऑटोमेशन टूल्स जो हम यूज़ करते हैं information gathering के लिए, ये टेक्नोलॉजी डिटेक्शन के लिए, जो, जो ये भी एक फिंगरप्रिंट्स और सिग्नेचर बेस पे ही डिटेक्शन करती हैं। तो हम नेक्स्ट एपिसोड, जो नेक्स्ट मेरा एपिसोड पार्ट टू रहेगा information gathering, उस पर हम थोड़ा सा बेसिक सा जानेंगे कि मैनुअली कैसे फिंगर इनको हम ढूंढ सकते हैं जब अगर हमें स्कैनर से ना मिले तो, मीन सॉरी ये टूल से ना मिले तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वर्डप्रेस का वर्जन बता रहा है, मैंने इस पर क्लाउडफ्लेयर लगाया हुआ है, ठीक है, वेफ है। देन कौन सा वेजेट यूज़ कर रहा हूँ, डेटाबेस माइस्क्यूएल, वर्डप्रेस पे बाय डिफ़ॉल्ट दिखाई देता है।
देन मेरे उसमें एनालिटिक्स है, एडसेंस है, ओके, एंड बूटस्ट्रैप कौन सा यूज़ हो रहा है, जे क्वेरी कौन सी है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, वो सब दिखा रहा है। तो ये सिग्नेचर बेस पे ही डिटेक्ट कर रहा है। वेपलाइजर ऑटोमेटिकली ऐसे नहीं दिखता। आपके जो फ्रंट एंड जब वेबसाइट लोड होती है तो उस टाइम पर पर्टिकुलर जो लैंग्वेज होता है, जो भी चीज़ें वो यूज़ कर रहे हैं, जावास्क्रिप्ट हो चाहे एच टी एम एल, जो भी फ्रेमवर्क्स यूज़ कर रहे हो, जो भी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, तो उस लैंग्वेज का कोई ना कोई एक सिग्नेचर आपका एज अ फ्रंट एंड पे लोड होता है। तो जब वो लोड होता है, जब वो पूरी वेबसाइट लोड होती है, तो वो सिग्नेचर्स को ही ये वेपलाइजर डिटेक्ट करने की कोशिश करता है। जब उसको सिग्नेचर्स मिलते हैं तो वो कंफर्मेशन पे आता है कि ये पर्टिकुलर चीज़ें यूज़ कर रहा है। वही चीज़ हम नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे कि मैनुअली कैसे देखते हैं। ओके, तो ये है वेपलाइजर के थ्रू। वेपलाइजर के अलावा एक और आता है टूल जिसको हम बोलते हैं व्हाट्स रन। ये थोड़ा स्लो है बट ये भी ऑलमोस्ट एक्यूरेट, दोनों एक जैसे एक जैसे रिजल्ट देते हैं। तो व्हाट्स रन भी ये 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 है, तो इसमें से भी आपको डिटेल मिल जाएगा कि क्या इस वेबसाइट पे किस किस टेक्नोलॉजी पे है। तो ये काफ़ी टाइम ले रहा है, मैं इसको जाने दे रहा हूँ। तो ये हो गया front end back end technology detection के बारे में। तो जब एक बार फ्रंट एंड और बैक एंड टेक्नोलॉजी डिटेक्शन भी कंप्लीट हो जाता है हमारा, ओके, तो उसके बाद हम आते हैं डीएनएस इंफॉर्मेशन डिटेल, जो भी सबसे बेसिक डिटेल होती है। डीएनएस इंफॉर्मेशन में हमें क्या ढूंढना होता है बेसिकली, ओके, डीएनएस क्या होता है पहले ये हम जान लेते हैं। तो डीएनएस बेसिकली क्या करता है कि डीएनएस सबसे पहले तो डोमेन नेम सर्वर, ओके, ये क्या करता है कि जो भी आपके इंटरनेट पे वेबसाइट रहती है उसको एड्रेस करता है। मतलब एड्रेस मतलब लाइक कि सपोज़ मैंने एक वेबसाइट मैं इस्टेब्लिश करना चाहता हूँ, ओके, तो मैंने गोडैडी से एक डोमेन नेम लिया, ठीक है, जैसे मेरा खुद का है kunshdeep डॉट इन, ठीक है, ये डोमेन नेम लिया। तो इस नेम को एक पर्टिकुलर आईपी के साथ हम मैप कर देते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है कि जो आईपी है उसको तो हम बार बार याद नहीं रख सकते, तो हम क्या याद रखते हैं, सी नेम, ठीक है, डोमेन नेम याद रखते हैं। तो उस चीज़ को हम ह्यूमन रीडेबल एड्रेस बोलते हैं, ओके। तो ये क्या करता है कि जो हमने डोमेन लिया है, ओके, जो डोमेन लिया है मैंने kunshdeep डॉट इन सपोज, तो उसको ट्रांसलेट को, को ट्रांसलेट करने की कोशिश करता है आईपी एड्रेस में, ओके, जो आईपी एड्रेस असाइन हुई है। तो अभी हम आगे बात करते हैं कि हम इसमें क्या-क्या फाइंड आउट करते हैं। तो इसमें हम फाइंड आउट करते हैं, इधर से एरो दिखा देता हूँ, ए रिकॉर्ड, ओके, जिसे I P V four भी बोल सकते हैं हम। सी नेम फाइंड करते हैं, A records I P V six records ठीक है? And S P F records ठीक है? और T X T dot T X T record और और भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं। मैंने लिस्ट लिस्ट डाला है डिस्क्रिप्शन में तो आप देख सकते हैं। वो सब रिकॉर्ड हम डीएनएस इन्फॉर्मेशन में फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। ओके तो डीएनएस इन्फॉर्मेशन एक बार गैदर हो चुका है आपका। ओके ये सब डिटेल निकाल चुके हैं। तो डीएनएस इन्फॉर्मेशन से भी हमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि सपोज़ कभी कभी लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे मिसकॉन्फ़िगर क्या कर देते हैं कि वो बहुत अपने सब डोम सब नेट्स सारे डाल देते हैं, ठीक है? तो आपका मेल सर्वर का भी एड्रेस डाल देते हैं तो ऐसे तो और ज़्यादा हमें इन्फॉर्मेशन मिलते रहती है, वो हम आगे सीखेंगे उस इन्फॉर्मेशन का और कैसे कितना अच्छा यूज़ हो सकता है, ठीक है? तो वो सब हम इसमें से ढूंढते हैं, वो ढूँढने के बाद हम लोग क्या करते हैं, हम फिर जाते हैं लीक्ड और ब्रीच डेटा। अभी सपोज़ आप एक वेबसाइट पे टेस्टिंग कर रहे हो, ठीक है? अब हम क्या करते हैं, ये लीक और ब्रीच डेटा हम मोस्टली गूगल डॉर्किंग, आपने सुना होगा बहुत बार, नहीं सुना होगा तो एक बार देख लीजिए गूगल डॉकिंग क्या है, उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, बेसिक सा। और वैसे भी मैं आगे आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में सिखाने वाला ही हूँ, तो एक अलग से भी वीडियो है बट इन वीडियो के अंदर भी रहेगा। तो गूगल डॉर्किंग, ठीक है, गूगल डॉर्किंग बोल सकते हो या फिर सर्च इंजन डॉर्किंग बोल सकते हो, क्योंकि सर्च इंजन में बहुत सारे सर्च इंजन आ जाते हैं, डक डक गो आ जाता है, याहू आ जाता है, ठीक है, बिंग आ जाता है, तो सबके अलग अलग डॉर्किंग रहती है। तो ये डॉर्किंग हो गया। देन उसके बाद हम गिटहब पे सर्च मारते हैं, गिटहब पे भी सर्च मारते हैं चीज़ें कि कुछ यूज़र क्रेडेंशियल डिटेल लीक तो नहीं है, ठीक है। तो ये लीक डेटा के बारे में भी हम बाद में बात करेंगे, काफ़ी अच्छी चीज़। बट मैं इतना बता दूँ कि हम इसमें करते क्या हैं, हम क्या करते हैं कि इन सब के ज़रिए ये हो गया, और काफ़ी और ऐसी वेबसाइट होती हैं जहाँ पे इंफॉर्मेशन लीक होती है पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन डिटेल, जैसे यूज़र नेम हो गया, उसका पासवर्ड हो गए, उनके कुछ कॉन्फिडेंशियल डेटा हो गए, तो हम उनको भी ढूँढने की कोशिश करते हैं। उससे क्या होता है कि आप अगर किसी वेबसाइट पे टेस्टिंग कर रहे हैं, आपको ऐसी चीज़ मिल गई तो आप उनको रिपोर्ट करेंगे, तो ये एक बेटर वे हो जाता है कि एटलीस्ट वो लोग सेफ हो जाते हैं कि हाँ अवेयर हो चुके हैं कि आपकी ये चीज़ें लीक हुई हैं, तो प्लीज़ आप ये चीज़ें क्लोज़ कर दीजिए। बिकॉज़ मैं अगर उनको लगा कि वो काफ़ी सेंसिटिव डेटा है तो लोग डेफिनेटली क्लोज़ करेंगे उसको, ठीक है। तो क्या सेंसिटिव रहता है क्या नहीं रहता वो हम नेक्स्ट आने वाले दूसरे एपिसोड में बात करेंगे, ठीक है। तो हम ढूंढते हैं फिलहाल के लिए इतना रखो कि हम लीक डेटा और ब्रीचेस देखते हैं। तो लीक डेटा और ब्रीचेस क्या होता है, नॉर्मली अपना वही यूज़र नेम लीक हुआ है, पासवर्ड लीक पासवर्ड लीक हुआ है, कुछ सेंसिटिव फाइल्स जैसे समझ लो कि आधार कार्ड है, नॉर्मल पैन कार्ड है, कुछ भी है, तो जो एक इंफॉर्मेशन जो आपके पास क्लोज रहनी चाहिए, सेंसिटिव रहनी चाहिए, बट वो शो नहीं होनी चाहिए बाहर, तो वो चीज़ें है लीक हुई हैं तो लीक्ड एंड ब्रीच डेटा में आ जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी कवर होने के बाद आता है हमारा एक्सपोज एंड हिडन डायरेक्टरी और सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन। बेसिकली इसको हम पहले भी ले सकते थे, बट मैंने इसको as a four last point रखा हुआ है। इसमें हम क्या करते हैं, हम ब्रूट फोर्स करते हैं पर्टिकुलर हिडन डायरेक्टरीज और सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को। सपोज़ आपकी एक वेबसाइट है, ठीक है, तो जैसे अभी समझ लो मैं आपको एक एग्जांपल अपनी वेबसाइट में दिखा देता हूँ। ये नॉर्मल वेबसाइट है मेरी, ठीक है, ये नॉर्मल वेबसाइट है। इसमें आपको सिर्फ इधर पे जो वेब चीज़ें दिख रही है सामने वही आप ओपन कर पा रहे हो, बट इधर पे कहीं पे भी आपको लॉगिन पेज नहीं दिख रहा, जबकि इसमें लॉगिन पेज है, बिकॉज वर्डप्रेस में बाय डिफ़ॉल्ट लॉगिन पेज एक होता है, अगर आपको वर्डप्रेस का नॉलेज होगा तो, ठीक है। तो वर्डप्रेस पे आप इधर पे W P hyphen login I think ऐसा ही कुछ है, नहीं ये नहीं है, एडमिन डालोगे तो वो भी मिल जाएगा, इतना एंड पॉइंट याद तो रहता नहीं है, जस्ट देखते हैं, एडमिन डालते हैं, आगे देखिए तो ये यूज़र नेम पासवर्ड लॉगिन डालने का आ गया। तो ये क्या है, एक हिडन डायरेक्टरी तो है, मतलब आपको डायरेक्टली दिखेगा नहीं वो सामने, क्योंकि सामने यूआई में है ही नहीं, बट वो बैकएंड में है, वो ऑलरेडी उन्होंने लिखा है, वो नॉर्मल एडमिन यूज़ करने वाला है। तो वही चीज़ है कि हम क्या करते हैं, हम इस जगह पर ये एक्सपोज हिडन डायरेक्टरीज और सेंसिटिव, तो हम ऐसे हिडन डायरेक्टरीज ढूंढने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये तो मिल चुका है, बट इसके आगे अगर ये एक्सप्लॉइट हो पाए, मतलब आप नॉर्मल डिफ़ॉल्ट यूज़र क्रेडेंशियल से लॉगिन कर पाए, तो फिर ये एक वल्नरेबिलिटी होता है, अदरवाइज़ कोई वल्नरेबिलिटी नहीं है अभी के लिए। बट इसके ऐसी जैसे अभी मेरे को डब्ल्यू पी लॉगिन एडमिन डाल के ही मिला, अभी यहाँ पे अगर मैं जैसे कोई सिस्टम की फाइल डाल देता, सपोज कोई क्रेडेंशियल ऐसा अगर डाल दिया, जैसे उनके वेबसाइट में है समझ लो user list dot T X T करके कोई एक फाइल है समझ लो, ठीक है, इधर पे मेरे उसमें है नहीं, मैं इधर एग्जांपल दे रहा हूँ, वो रही, और आपको यहाँ पे लिस्ट ऑफ यूज़र्स दिखने लग गए टेक्स्ट फाइल में नॉर्मल, तो वो एक सेंसिटिव डेटा है मतलब, ठीक है, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है जो डिस्क्लोज हो रही है पर्टिकुलर वेबसाइट से, तो वो चीज़ों को भी हम रिपोर्ट करते हैं। तो वो चीज़ भी एक सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो मिलता है, हिडन डायरेक्टरीज मिलती है, उन चीज़ों को भी हम रिपोर्ट करते हैं, ओके। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, जब हम टेस्टिंग करते हैं तो ये सब चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती हैं, ओके। बिकॉज आफ्टर ऑल जब आप बग बाउंटीज आपने सुने होंगे काफ़ी चीज़ें, तो जब हम वो लोग करते हैं तो सबसे पहले तो यही स्टेप्स पे जाते हैं, क्योंकि सबसे कॉमन कॉमन इश्यूज जो होते हैं इधर से मिल जाते हैं, ठीक है। और ऐसे ऐसे डायरेक्टरीज मिल जाती है जहाँ पे और चांसेस होता है वल्नरेबिलिटीज़ निकालने का।
तो ये सब बेसिक चीज़ें हैं, ये आप सीख लीजिए। मैंने डिस्क्रिप्शन पे अच्छे से पूरा डिटेल में डाला कि कैसे कैसे जाना है, ओके। और ब्लॉग में भी आर्टिकल्स डाला हुआ है इसके बारे में, तो मेरे ब्लॉग में भी आप आर्टिकल्स देख सकते हो उसका, ठीक है। आर्टिकल का भी मैं लिंक डाल दूंगा नीचे, और टेस्टिंग मेथडोलॉजी क्या क्या रहते हैं वो भी डाल रखा है, तो वो भी लिंक डाला है नीचे, वो आप देख लीजिएगा मेरे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो वो सब डाला है, तो ये चीज़ें आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो फ़िलहाल के लिए तो इस एपिसोड में मैं इतना ही, ठीक है। नेक्स्ट एपिसोड में हम थोड़ा और डिटेल में जानेंगे फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी के बारे में, डी एन एस इंफॉर्मेशन के बारे में, और दो तीन नई टेक्निक्स हैं, काफ़ी दो तीन नहीं काफ़ी टेक्निक्स हैं वैसे तो, बट जो मेन टेक्निक्स हैं वो चीज़ें मैं अंदर पे डालूंगा बस, क्योंकि कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जो मैं यूट्यूब पे डाल नहीं सकता, माइट भी स्ट्राइक आ जाए, तो मैं कोशिश करूँगा कि उनको मैं अपनी वेबसाइट पे डालूँगा पर अलग से वीडियोस में, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।